नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 27 नवंबर, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जानें Kartik Purnima का क्या है महत्व। Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा का संशोधित कार्यक्रम फिर हुआ जारी। मनोज बाजपेयी ने अपनी बेटी की इच्छा का किया खुलासा। मजदूरों को टनल से निकालने के लिए सेना ने संभाला मोर्चा। चीन में रहस्यमय बीमारी के बाद भारत अलर्ट। अब चले बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राज्य के अस्पतालों को मिलेंगे तीन सौ नवासी specialist doctor. Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा डॉक्टरों की अस्थायी बहाली होने में लग रहे समय को देखते हुए फिलहाल संविदा पर तीन सौ नवासी विशेषज्ञ डॉक्टरों की बहाली करने का निर्णय लिया गया है, जिसमें 108 स्त्री रोग विशेषज्ञ, 142 शिशु रोग विशेषज्ञ और एक सौ उनतालीस एनेस्थीसिया विशेषज्ञ शामिल है। इसके लिए राज्य स्वास्थ्य समिति की ओर से विज्ञापन भी जारी कर दिया गया है। बता दें कि इसके लिए आवेदन की शुरुआत हो चुकी है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इस आवेदन से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए इच्छुक उम्मीदवार स्वास्थ्य समिति की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर विशेष जानकारी ले सकते हैं। बता दें कि सभी पदों व सभी कोटियों के लिए अधिकतम उम्र सीमा 55 वर्ष रखी गई है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे मृदुला सिन्हा के बारे में। मृदुला सिन्हा का जन्म आज ही के दिन 1942 में हुआ था। वे एक सुविख्यात हिंदी लेखिका के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी की केंद्रीय कार्य समिति की सदस्य भी थी। इन्होंने अगस्त 2014 से अक्टूबर 2019 तक गोवा की राज्यपाल के रूप में कार्य किया। वह गोवा की पहली महिला राज्यपाल थी। मृदुला सिन्हा बीजेपी महिला मोर्चा की पूर्व अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। उन्हें 2021 में मरणोपरांत भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म श्री से सम्मानित किया गया। वह सांस्कृतिक मामलों और ग्रामीण परंपराओं में रुचि रखती थी। उन्होंने इन विषयों पर और लोक कथाओं पर लघु कहानियां लिखी। इनमें से कई कहानियां हिंदी भाषा की पत्रिकाओं में प्रकाशित हुई और बाद में Bihar की लोक कथाएं नामक दो खंडों के संकलन में संकलित की गई। उन्होंने कई उपन्यास और राजमाता विजया राजे सिंधिया की जीवनी एक थी रानी ऐसी भी, भी लिखी है। इस किताब पर बाद में इसी नाम से एक फिल्म भी बनाई गई। मृदुला सिन्हा को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा स्वच्छ भारत अभियान के लिए एक राजदूत भी नियुक्त किया गया था। मृदुला सिन्हा को Bihar के muzaffarpur में बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर Bihar विश्वविद्यालय द्वारा मानद डॉक्टरेट की उपाधि मिली। उन्हें 2017 में अखिल भारतीय तेरापंथ महिला मंडल द्वारा आचार्य तुलसी कर्तव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा का संशोधित कार्यक्रम फिर हुआ जारी। Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा का संशोधित शेड्यूल एक बार फिर से जारी किया गया है, जिसमें शिक्षक भर्ती की परीक्षाएं 7 दिसंबर 2023 से 15 दिसंबर 2023 तक आयोजित किए जाने के बारे में जानकारी दी गई है। हालांकि इस बार संशोधन शेड्यूल में परीक्षा समय में बदलाव किए गए हैं, जिसके तहत पहले दिन यानी कि 7 दिसंबर 2023 को होने वाली परीक्षा दो पालियों में आयोजित की जाएगी, जिसमें से पहली पाली की परीक्षा का समय सुबह 10 बजे दो से दोपहर साढ़े बारह बजे तक निर्धारित किया गया है।
जिसमें प्रधान अध्यापक पद के लिए पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग व अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग के लिए परीक्षा होगी। तो वहीं दूसरे पाली की परीक्षा में पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत वर्ग नौ से दसवीं व अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग के तहत वर्ग छठी से दसवीं के लिए परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसके बाद आठ दिसंबर दो हज़ार तेईस से एकल पाली में विभिन्न विषयों के लिए अध्यापक भर्ती परीक्षा होगी, जो दोपहर बारह से ढाई बजे तक आयोजित की जाएगी। बाकी विषयों का परीक्षा कार्यक्रम यथावत रहेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि संशोधित शेड्यूल को आयोग की ओर से website B P S C dot B I H dot N I C dot in पर अपलोड कर दिया गया है, जहां अभ्यर्थी जाकर चेक कर सकते हैं। जाने Kartik Purnima का क्या है महत्व। पंचांग के अनुसार Kartik Purnima तिथि की शुरुआत बीते दिन यानी 26 नवंबर को दोपहर तीन बजकर बावन मिनट से शुरू हो गई थी। ऐसे में उदय तिथि को देखते हुए Kartik Purnima आज मनाई जा रही है। बता दें कि इस दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा, पूर्णिमा व्रत, कार्तिक गंगा स्नान, दान करना शुभ माना जाता है। मालूम हो कि हिंदू धर्म में कार्तिक मास को बहुत पवित्र माना जाता है। साथ ही इस दिन चंद्रमा और माता लक्ष्मी की पूजा करने से धन में वृद्धि होती है। ऐसी मान्यता है कि अगर Kartik Purnima के दिन सुबह स्नान करके पीपल के पेड़ में दूध में शक्कर मिलाकर चढ़ाया जाए तो आपको मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी और धन दौलत में बढ़ोतरी होगी। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपने पूरे आकार में होता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान शिव के द्वारा राक्षस त्रिपुरासुर का संहार किया गया था, इसलिए तिथि को त्रिपुरा तिथि के नाम से भी जाना जाता है। मान्यता है कि इस दिन पूरी श्रद्धा भाव के साथ भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की उपासना करने से सुख समृद्धि और शांति बनी रहती है। परिवहन विभाग ने सभी जिलों के लिए भेजे एक करोड़ से अधिक रुपए। Bihar में परिवहन विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलों के लिए एक करोड़ तीस हजार रुपए आवंटित किए गए हैं, जिससे गाड़ी चालकों को काफी फायदा पहुंचेगा। इसके साथ ही कट को दोबारा से बंद करने का भी आदेश दिया गया है। बता दें कि विभाग की ओर से सड़क सुरक्षा के तहत नए डिवाइडर को चिन्हित करने का भी निर्देश दिया गया है। बता दें कि विभाग के द्वारा जारी किए गए राशि सड़क सुरक्षा अभियान के तहत खर्च किए जाएंगे। वहीं विभाग की ओर से अब तक एक सौ इक्कीस डिवाइडर का चयन किया गया है, जिन्हें दुरुस्त करना है। विभाग के मुताबिक सड़क दुर्घटना न हो और गाड़ी एक लेन में चले, इसे लेकर डिवाइडर का निर्माण होता है, लेकिन कभी-कभी उसके रखरखाव ठीक से नहीं होते, इस कारण से सड़क दुर्घटना की संभावना बढ़ जाती है। विभाग ने एक बार फिर से जिलों को निर्देश दिया है कि एनएचएसएच और ग्रामीण सड़कों से जोड़ने वाली सड़क के अलावा अगर कहीं भी जबरन कट बनाया गया हो जो हाईवे से सीधे जुड़ता है, उस कट की जांच करके बंद करके रिपोर्ट विभाग को भेजा जाए। साथ ही उस कट के पास जरूरत के मुताबिक ग्रिल लगाया जाए ताकि दोबारा से अस्थायी रास्ता न बने। नशा मुक्ति दिवस पर सीएम नीतीश ने की Bihar में फिर से सर्वे कराए जाने की घोषणा।
बीते दिन नशा मुक्ति दिवस के मौके पर Bihar की राजधानी patna में आयोजित एक कार्यक्रम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सभी को संबोधित करते हुए Bihar को नशा मुक्त बनाने के लिए किए जा रहे प्रयासों पर बातचीत की गई। उन्होंने कहा कि शराब पर पूरी तरह से रोक है। Bihar ही नहीं, Bihar के बाहर भी देश में काफी लोग इसके पक्ष में हैं। इसका असर देखने को मिला है। इसके साथ ही इस दौरान उन्होंने शराबबंदी कानून लागू किए जाने का प्रभाव जानने के लिए सर्वे कराए जाने का निर्देश दिया। बता दें कि विभाग के द्वारा 12 सप्ताह में सर्वे का काम पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। ऐसे में मार्च 2024 तक सर्वे रिपोर्ट तैयार होने की उम्मीद है। सर्वे की टीम ऑनलाइन डाटा संग्रह करेगी, जिनकी समय समय पर केंद्रीय स्तर से मॉनिटरिंग हो सकेगी। इससे सर्वे में पारदर्शिता आएगी। सर्वे टीम को हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में रिपोर्ट जमा करना होगा। वहीं मुख्यमंत्री ने कहा कि इसके अलावा कानून बना हुआ है और सबके हित में काम हो रहा है। पहले लोग शाम में बाहर नहीं निकल पाते थे, लेकिन 2005 के बाद जब हमको आपने मौका दिया तो आप रात में देर तक भी घूमते हैं। हमने लड़कियों की पढ़ाई की मजबूत व्यवस्था की, महिलाओं को 50% आरक्षण भी हमारी सरकार ने दिया। पहले लोगों को लड़की पैदा होने पर तकलीफ होती थी, पर अब वह बात नहीं है। बिना टिकट के ट्रेन में सफर करने पर महिलाओं के ये है अधिकार। कई बार ऐसा होता है कि किसी कारण से कोई महिला या कोई नाबालिग बच्चा बिना टिकट के ट्रेन में सवार हो जाता है। ऐसे में उनकी परिस्थितियों को सहयोग करने के लिए रेलवे की ओर से कुछ नियम बनाए गए हैं, जिसे जानना लोगों के लिए बेहद जरूरी है। बता दें कि इस नियम के तहत अगर कोई अकेली महिला या अकेला बच्चा रात के समय फ्री में बिना टिकट यात्रा कर रहा है तो उसे ट्रेन से नहीं उतारा जा सकता। ऐसा करने पर संबंधित महिला रेलवे अथॉरिटी से उस टीटी के खिलाफ शिकायत दर्ज कर सकती है। अकेली महिला यात्री को टिकट नहीं होने पर केवल जिला मुख्यालय के स्टेशन पर ही उतारा जा सकता है ताकि उसकी दूसरी ट्रेन आसानी से मिल सके। लेकिन ऐसा करने से भी पहले रेलवे के कंट्रोल रूम को सूचित किया जाएगा। इसके बाद कंट्रोल रूम महिला को उतारने के लिए जीआरपी या महिला कांस्टेबल का बंदोबस्त करती है ताकि सुरक्षा में कोई चूक न हो। इसके अलावा अगर अकेली महिला यात्री का आरक्षित कोच में प्रतीक्षा सूची में नाम यानी वेटिंग टिकट है तो भी उनको उतारा नहीं जा सकता। यदि भारतीय सेवा का कर्मी भी ट्रेन में महिलाओं के लिए अनारक्षित डिब्बे में एंट्री करता है तो उन्हें विनम्रतापूर्वक ऐसा प्रवेश करने से रोका जाना चाहिए। महिलाओं के लिए आरक्षित डिब्बों में केवल उस लड़की को यात्रा करने की अनुमति दी जा सकती है जिसकी उम्र 12 वर्ष से कम हो। Bihar में असिस्टेंट प्रोफेसर की बम्पर बहाली। Bihar में अब बहुत जल्द ही यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में टीचरों की कमी को दूर करने के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर के बड़े पैमाने पर नियुक्ति होने वाली है। इसको लेकर शिक्षा विभाग से बैकलॉग और खुले रिक्तियों का ब्यौरा Bihar विश्वविद्यालय सेवा आयोग को दे दिया गया है, जिसमें 3,353 चालू और 755 बैकलॉग रिक्तियां हैं और साथ ही आयोग की ओर से नोटिस जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में अब तक भेजे गए ब्यौरा के अनुसार असिस्टेंट प्रोफेसर के कुल 4108 पद पर बहाली की जाएगी। जानकारी हो कि पिछले दफा ही हाईकोर्ट ने शिक्षा विभाग को चालू और बैकलॉग की रिक्तियां अलग अलग बताने को कहा गया था, जिसके बाद दोनों अलग अलग बताए गए हैं। वहीं इस बारे में Bihar विश्वविद्यालय सेवा आयोग के द्वारा नोटिस जारी कर दी गई है। जानकारी के अनुसार शिक्षा विभाग द्वारा भेजे गए अधियाचना के आधार पर आयोग ने नियमित विषयवार और विश्वविद्यालयवार शिक्षकों की रिक्तियों का विज्ञापन निकाला था। इसके तहत बावन विषयों के लिए कुल चार हजार छह अड़तीस रिक्तियां थी। इसमें से सत्ताईस विषयों के लिए चयन प्रक्रिया पूरी की जा चुकी है और आयोग ने विभाग को इसकी अनुशंसा भी भेज दी है। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे समवशरण के बारे में। समवशरण वह स्थान है जहां भगवान महावीर ने अपना पहला और अंतिम प्रवचन दिया था। बाद में 48 घंटे तक चली जो दीपावली की रात को समाप्त हुई। राजा नंदीवर्धन को इस स्थान को चिन्हित करने के लिए एक स्तूप का निर्माण किया गया, जिसके खंडर अभी भी मौजूद हैं। यहाँ उन्नीस सौ छप्पन में एक आधुनिक मंदिर का निर्माण किया गया था। यह मंदिर जल मंदिर से एक किलोमीटर आगे है। मंदिर परिसर में फोटोग्राफी वर्जित है। समवशरण या समोसरण सभी के लिए शरण तीर्थकर के दिव्य उपदेश समवशरण शब्द दो शब्दों से बना है। क्षमा का अर्थ सामान्य और अवसर का अर्थ अवसर होता है। एक ऐसा स्थान जहां सभी को ज्ञान प्राप्त करने का एक समान अवसर मिलता है। विदेशी निवेशकों को Bihar में उद्योग लगाने के लिए प्रेरित करेंगे बौद्ध भिक्षु। Bihar के औद्योगिक परिदृश्य को बदलने के तहत Bihar की राजधानी patna के ज्ञान भवन में तेरह व चौदह दिसंबर को Bihar बिजनेस कनेक्ट दो हज़ार तेईस का आयोजन किया जा रहा है। इसको लेकर गया जिला के डीएम डॉक्टर त्यागराजन एसएम की अध्यक्षता में बीटीएमसी बोध गया के सभा कक्ष में विभिन्न देश की तमाम मोनेस्ट्री के केयर टेकर व भिक्षु प्रभारी के साथ बीते दिन एक बैठक आयोजित की गई, जिसमें Bihar में कैसे बड़े बड़े उद्योग को स्थापित किया जाए इस पर विचार विमर्श किया गया। इस बैठक के दौरान डीएम के द्वारा कहा गया कि आप सभी विभिन्न देशों से जुड़े हुए हैं और सभी का बोध गया में मोनेस्ट्री भी है। ऐसे में Bihar में बड़े उद्योग स्थापित करने के लिए आप अपने स्तर से भी अपने देश के उद्योगपतियों को प्रेरित करें और Bihar के साथ साथ गया जिलों को इकोनॉमिकली ग्रोथ करने में अपना सहयोग दे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar बिजनेस कनेक्ट दो हज़ार तेईस में राज्य में बाहरी निवेशकों को आकर्षित करना होता है। मालूम हो कि दो दिवसीय इस कार्यक्रम में बिजनेस नेटवर्किंग, ज्ञानवर्धक चर्चाएं, तालमेल व साझेदारी के अवसरों की खोज से संबंधित सत्र आयोजित किए जाएंगे। मनोज बाजपेयी ने अपनी बेटी की इच्छा का किया खुलासा। Bihar के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता मनोज बाजपेयी के द्वारा एक बातचीत में अपनी निजी जिंदगी में रोने या न रोने पर चर्चा करते हुए अपनी बेटी की इच्छा को लेकर एक खुलासा किया गया। उन्होंने कहा कि उनकी बेटी हमेशा उन्हें रोते हुए देखना चाहती है। अभिनेता ने कहा, मेरी बेटी मुझे रोते हुए देखना चाहती थी। मैंने उससे कहा कि आजकल मैं बहुत कम रोता हूं, इसलिए मुझे नहीं पता कि आप इसे कब देखेंगे, लेकिन वह इस बात को लेकर बहुत उत्सुक थी कि उसके पिता कैसे रोएंगे। जब मैं अपने पिता के निधन के तुरंत बाद घर पहुंचा और मैंने अपनी मां को पकड़ रखा था और मैं रो रहा था, तो वह बस मुझे देख रही थी कि मेरे पिता कैसे रो रहे हैं, रोते समय वह कैसे दिख रहे हैं, और फिर अगले दिन वह मेरी नकल कर रही थी। बता दें कि मनोज बाजपेयी के द्वारा इससे पहले अपनी बेटी को लेकर बताया गया था कि वह हिंदी भाषा नहीं जानती है। मालूम हो कि बहुत जल्द ही मनोज बाजपेयी देवाशीष मखीजा के निर्देशन में बनी फिल्म जोरम में नजर आने वाले हैं, जो कि आठ दिसंबर को रिलीज होगी।
मजदूरों को टनल से निकालने के लिए सेना ने संभाला मोर्चा। उत्तराखंड के उत्तरकाशी के सिलक्यारा सुरंग में फंसे इकतालीस मजदूरों को बचाने का काम लगातार जारी है, लेकिन अब तक इसमें सफलता नहीं मिल पाई है। हालांकि टनल में फंसे मजदूर स्वस्थ हैं। बता दें कि ऑगर मशीन के ब्लेड टूटने के बाद अब राहत टीम के द्वारा चारों ओर से टनल पर प्रहार करने की तैयारी की जा रही है। इसके लिए भारतीय सेवा के जवानों के द्वारा भी अब मोर्चा संभाल लिया गया है। इसके अलावा वर्टिकल ड्रिलिंग भी शुरू कर दी गई है, जो कि छियासी मीटर तक किया जाना है। लेकिन चुनौती यह है कि मैनुअल खुदाई के लिए राहत दल के जवानों को पाइप के अंदर जाना होगा। इसमें भारतीय सेना उनका सहयोग करेगा। बता दें कि सिलक्यारा सुरंग को दूसरे छोर से भी खोदने की तैयारी है। बताया जाता है कि यहाँ से मजदूर तक की दूरी पाँच सौ मीटर है। राहत टीम के द्वारा सुरंग के दोनों तरफ ड्रिलिंग काम भी शुरू कर दिया गया है। जिस रास्ते ड्रिलिंग जल्दी होगी, मजदूरों को उसी रास्ते बाहर निकाल लिया जाएगा। इन विकल्पों के अलावा एक माइक्रो टनलिंग पर भी काम शुरू कर दिया गया है। patna airport से उड़ान भरने वाली कई फ्लाइट दिसंबर में हो जाएंगी बंद। कुहासा छाए रहने की वजह से patna airport से उड़ान भरने वाली एक दर्जन से अधिक फ्लाइट अगले महीने से बंद हो जाएगी, जिसमें से कुछ फ्लाइट ऐसे भी हैं जो 15 दिसंबर के आसपास ही बंद हो जाएंगे। बता दें कि जो फ्लाइट बंद होने वाली है वह सुबह साढ़े दस बजे से पहले और रात आठ बजे के बाद की फ्लाइट है, जिसमें सुबह साढ़े दस बजे तक patna airport से आठ विमान का शेड्यूल है, जिनमें सात इंडिगो की है। इनमें से तीन दिल्ली आती जाती है, जबकि एक एक कोलकाता, बेंगलुरु, चंडीगढ़ और हैदराबाद आती जाती है। एक फ्लाइट स्पाइस जेट की है। इसके अलावा रात आठ बजे के बाद patna airport से पांच फ्लाइट आती जाती है, जिनमें इंडिगो का तीन है, एक स्पाइस जेट की है जो बेंगलुरु जाती है, जबकि एक फ्लाइट भी की है जो कोलकाता जाती है। इनमें से अधिकतर फ्लाइट अगले महीने से बंद हो जाएगी। Bihar में अगले तीन दिन न्यूनतम तापमान में हो सकती है वृद्धि। मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन दिनों के दौरान प्रदेश के न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री क्रमिक वृद्धि की संभावना है। हालांकि राज्य में भी कड़कड़ाती ठंड के आसार कम ही हैं, क्योंकि कभी धूप कभी छांव के चलते मौसम में लगातार बदलाव दिख रहा। मौसम विश्लेषण के अनुसार एक चक्रवातीय परिसंचरण दक्षिण अंडमान सागर के आसपास सत्ताईस नवंबर को एक निम्न दबाव का क्षेत्र बनाने की संभावना है। वहीं अगले चौबीस घंटों में राज्य का मौसम शुष्क बना रहेगा। मौसम विभाग के मुताबिक सुबह के समय राज्य के उत्तर, मध्य और उत्तर पूर्व भागों के एक या दो स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा और बाकी हिस्सों के कुछ भागों में हल्के स्तर का कुहासा और धुंध छाए रहने का पूर्वानुमान है। राज्य के न्यूनतम तापमान में अगले तीन दिनों के दौरान दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होने का, इसके बाद अगले दो दिन किसी तरह के बदलाव का पूर्वानुमान नहीं है। बेतिया में शराब की बड़ी खेप पुलिस ने की बरामद, ड्राइवर और खलासी गिरफ्तार। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इसे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं।
हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास ज्यादा कमी देखने को नहीं मिल रही। बता दें कि ताजा मामला बेतिया के लौरिया टोल टैक्स का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर मद्य निषेध विभाग और लौरिया थाना के द्वारा संयुक्त रूप से छापेमारी के दौरान एक ट्रक पर से 500 पेटी विदेशी शराब बरामद किया गया, जिसमें लगभग 4400 लीटर शराब मौजूद थी। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा ट्रक ड्राइवर और उपचालक को भी गिरफ्तार किया गया है। इस बात की जानकारी नरकटियागंज एसडीपीओ जयप्रकाश सिंह के द्वारा लौरिया में संवाददाता सम्मेलन कर दी गई है। उन्होंने बताया कि यह ट्रक पंजाब से लाई जा रही थी। चीन में रहस्यमय बीमारी के बाद भारत अलर्ट। चीन में बढ़ रही रहस्यमय बीमारी को लेकर भारत पहले से ही अलर्ट मोड में है। बता दें कि केंद्र सरकार के द्वारा सभी राज्यों को अस्पतालों की तैयारी की समीक्षा करने की सलाह दी गई है और कहा गया है कि कोविड के संदर्भ में जो भी निगरानी समिति बनाई गई थी उसके परिचालन को लेकर तैयारी करें। मालूम हो कि सरकार की ओर से जारी किए गए एडवाइजरी में कहा गया है कि नई बीमारी भी श्वसन संबंधित है, जो मुख्य रूप से सार्स सी ओ वी दो, माइक्रोप्लाज्मा और इन्फ्लुएंजा की वजह से होती है। मीडिया रिपोर्ट में बताया गया है कि यह बीमारी मानव से मानव के बीच बहुत तेजी से प्रसारित नहीं होती। विश्व स्वास्थ्य संगठन भी इसे इसी कैटेगरी में रखता है। संगठन की ओर से इसमें मृत्यु दर भी कम है। मुख्य रूप से यह बर्ड को प्रभावित करता है। कभी कभार मानव भी इससे प्रभावित हो सकते हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के एक अधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि भारत पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी के लिए तैयार है। कोविड के बाद भारत में स्वास्थ्य की बुनियादी ढांचा को मजबूत करने के लिए कई कदम उठाए गए हैं। हालांकि थोड़ी बहुत सतर्कता जरूर बढ़ाने की सलाह दी जाती है, खासकर वन्य जीव प्राणियों को लेकर आपको समन्वय बनाकर रखना होगा। Bhim Sansad में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया बड़ा ऐलान। बीते दिन Bihar की राजधानी patna के वेटरनरी कॉलेज मैदान में जदयू की ओर से आयोजित किए गए Bhim Sansad कार्यक्रम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा कार्यक्रम को संबोधित करते हुए एक बड़ा ऐलान किया गया। उन्होंने अगले साल से टोला सेवकों और तालीमी मरकज के वेतन में बढ़ोतरी करने की घोषणा की है। इसके साथ उन्होंने भीड़ की ओर देखते हुए कहा कि यह भीड़ दो लाख से अधिक लोगों की है। उन्होंने कहा कि जब कभी भी दलित को लेकर अखबार या कहीं भी कुछ देखते थे तो उस दिन हम अधिकारियों से चर्चा करते थे और उसकी जानकारी लेते थे। आज देख लीजिए, हम लोगों का कहीं कोई प्रचार हो या ना हो, इतना लोगों का भीड़ है। हम सभी लोगों के साथ है, समाज के सभी लोगों का हम सेवा करते हैं। हम लोगों ने दलितों के लिए सब काम शुरू किया, लोगों को पढ़ाने के लिए, लोगों को आगे बढ़ाने के लिए हम सब कितना काम करवाए हैं। आज उसका फायदा है कि सभी लोग आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि आप लोग चिंता मत करिए, आप लोग को लगता होगा कि अगर और काम होना चाहिए तो हमको जरूर बताइए। इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा कहा गया कि बीच से कागज दिखा रहे हैं, कोई एक जाकर उसका कागज ले लो, हम एक एक कागज पढ़ेंगे, किसी के इलाके में कुछ भी होगा तो हम सब चीज देखेंगे, चिंता मत करो। उन्होंने कहा कितनी भीड़ इस ग्राउंड में पहले नहीं देखी, मैं आपकी सेवा करता हूं, आपकी इतनी संख्या देखकर मैं और सेवा करूंगा। आजकल जो लोग दिल्ली में राज कर रहे हैं और हर चीज को प्रचारित कर रहे हैं, वह इस भीड़ को देख लीजिए। इसके साथ ही कल अपना वाला देख लीजिए, उनका तो बोगस कार्यक्रम न हुआ, देख लीजिए हम लोगों की पार्टी के कार्यक्रम में कितना फर्क है।
Bhim Sansad कार्यक्रम पर चिराग पासवान का तंज। बीते दिन जदयू की ओर से आयोजित किए गए Bhim Sansad कार्यक्रम को लेकर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के द्वारा जदयू पर तंज कसा गया। उन्होंने कहा कि संसद करे अच्छी बात है, लेकिन Bhim Sansad में यह भी बताएं कि दलितों के साथ जो अत्याचार हो रहा है, जनता दल यूनाइटेड के पास इस बात का जवाब है क्या? आए दिन जो दलितों की हत्याएं हो रही हैं, चुन चुन कर दलित युवकों की हत्या हो रही, दलित बच्चियों के साथ बलात्कार हो रहा, क्या इन बातों का जवाब है आपके पास? उन्होंने कहा कि अगर उन्नीस साल मुख्यमंत्री रहने के बाद भी विशेष राज्य के दर्जे की मांग की जरूरत पड़ती है तो इसकी वजह मुख्यमंत्री की गलत नीतियां हैं। जब आप प्रमोशन में रिजर्वेशन रोक देते हैं, बाकी सारे वर्गों का प्रमोशन आप करते हैं, पर आप दलित समाज से आने वाले लोगों के प्रमोशन में रिजर्वेशन रोक देते हैं, तो क्या इसका जवाब है आपके पास? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दलित विरोधी सोच के हैं। जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल मुख्यमंत्री के द्वारा पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी को लेकर किया गया, वह सबने देखा है। अब संसद में दिखावा करेंगे कि वे दलित हितैषी हैं। आप ही हैं जिन्होंने अनुसूचित जाति समाज में बंटवारा करने का काम किया, दलित को महादलित कर दिया, तीन डेसिमल जमीन देने का वादा किया था, उसका क्या हुआ? पिछले चुनाव में इन्होंने घोषणा की थी कि दलित समाज के किसी व्यक्ति की हत्या होगी तो उसके परिवार को नौकरी दी जाएगी। बताएं कि कितने दलित परिवार जिनकी हत्याएं हुई हैं उनके परिवार को नौकरी मिली है। 2025 तक 10 लाख जॉब देगी महागठबंधन सरकार। बीते दिन Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा प्रदेश राजद कार्यालय में समाजवादी नेता यूसुफ मेहर अली के सम्मान में आयोजित परिचर्चा को संबोधित करते हुए कहा गया कि 2025 तक महागठबंधन सरकार 10 लाख लोगों को रोजगार देगी, जबकि ढाई साल में 5 लाख लोगों को रोजगार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार भूमिहीनों और गरीब परिवारों को 2 लाख की सहायता राशि देगी। इसके साथ ही उन्होंने केंद्र सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि रोजगार के नाम पर जुमलेबाजी कर रही सभी योजनाओं का नाम बदलकर अपना नाम दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि समाज के गरीब और उपेक्षा के शिकार लोगों को आगे बढ़ाने की आवश्यकता है, जो Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिले तो तेजी से कर सकते हैं। आरक्षण व्यवस्था को संविधान की नवीन सूची में शामिल करने का प्रस्ताव केंद्र को भेजा गया है। अब गेंद उनके पाले में है, देखना है केंद्र बीजेपी आगे क्या करती है। Bihar सरकार अपने बलबूते पर सभी काम कर रहे हैं। उन्होंने यूसुफ अली मेहर के कृतित्व को याद करते हुए उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। Bihar से गरीबी खत्म करने के दावे पर सम्राट चौधरी का सीएम नीतीश पर हमला। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किए गए दावे कि अगर Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिल जाता है तो अगले दो साल में Bihar से गरीबी खत्म कर दी जाएगी को लेकर Bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा उन पर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार केवल उसी वक्त जागते हैं जब चुनाव आता है। उन्होंने कहा विशेष राज्य के दर्जा पर हम लोगों के द्वारा सरकार को तीन बार समर्थन किया गया, लेकिन नीतीश कुमार केवल उसी वक्त जागते हैं जब चुनाव आता है। चुनाव खत्म होता उनका काम भी खत्म हो जाता है। उन्होंने कहा है कि अगर केंद्र सरकार पैसा देगी तो वह दो साल में गरीबों को खत्म कर देंगे, लेकिन यह सिर्फ राजनीतिक स्टंट है। जिस राज्य का आर्थिक संसाधन केवल बत्तीस करोड़ है वह क्या कर सकते हैं। Bihar में कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज नहीं रह गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को तो पता ही नहीं है कि Bihar के किस इलाके में अपराधी खुलेआम घूम रहे हैं और कहां तांडव मचा रहे हैं। Bihar में अब सुशासन का राज पूरी तरह से खत्म हो चुका है। उन्होंने 18 साल में सिर्फ और सिर्फ Bihar को बर्बाद करने का काम किया है। उन्होंने कहा कि Bihar में ऐसा कोई जिला, प्रखंड या पंचायत नहीं है जहां हर दिन कोई ना कोई घटना नहीं होती हो।
भारत ने ऑस्ट्रेलिया को 44 रन से हराया, सीरीज में दो शून्य की बढ़त बनाई। बीते दिन भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए टी ट्वेंटी सीरीज के दूसरे मुकाबले में भारत ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 44 रन से मैच अपने नाम कर पांच मैचों की इस सीरीज में दो शून्य से बढ़त बना ली है। बता दें कि बीते दिन हुए इस मैच में ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया, जिसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरी भारतीय टीम के द्वारा चार विकेट खोकर 235 रन बनाए गए, जिसमें यशस्वी जायसवाल ने तिरपन, ऋतुराज गायकवाड़ ने अंठावन और ईशान किशन ने बावन रन की पारी खेली। अंत में रिंकू सिंह ने 9 गेंद में 31 रन बनाए। वहीं जवाब में उतरी ऑस्ट्रेलिया की टीम के द्वारा 9 विकेट खोकर एक सौ इक्यानवे रन ही बनाए जा सके। भारत के लिए प्रसिद्ध कृष्णा और रवि बिश्नोई ने तीन तीन विकेट लिए। अर्शदीप सिंह, अक्षर पटेल और मुकेश कुमार को एक एक विकेट मिला।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। सन सत्रह सौ पंचानवे में पहले बांग्ला नाटक का मंचन हुआ। जबलपुर के निवासियों ने उन्नीस सौ उनचास में चंदा इकट्ठा करके नगर पालिका प्रांगण में सुभद्रा कुमारी चौहान जी की आदमकद प्रतिमा लगवाई, जिसका अनावरण कवित्री और उनकी बचपन की सहेली महादेवी वर्मा ने किया। छठा वेतन आयोग देने वाला उत्तर प्रदेश दो हज़ार आठ में देश का पहला राज्य बना। भारत के प्रसिद्ध इतिहासकार एवं पुरातत्व के अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त विद्वान काशी प्रसाद जायसवाल का अठारह सौ इक्यासी में जन्म हुआ। प्रथम स्वतंत्रता सेनानी और लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष गणेश वासुदेव मावलंकर का अठारह सौ अट्ठासी में जन्म हुआ। प्रसिद्ध कवि और लेखक हरिवंश राय बच्चन का उन्नीस सौ सात में जन्म हुआ। हिंदी फिल्मों के एक प्रसिद्ध संगीतकार बप्पी लाहिड़ी का उन्नीस सौ बावन में जन्म हुआ। भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना का उन्नीस सौ छियासी में जन्म हुआ। मराठी उपन्यासकार, आलोचक तथा पत्रकार गजानन त्र्यंबकम माडखोलकर का निधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ। भारत की प्रख्यात समाज सुधारक लक्ष्मीबाई केलकर का निधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ। प्रसिद्ध प्रगतिशील कवि शिवमंगल सिंह सुमन का निधन दो हज़ार दो में हुआ। विश्वनाथ प्रताप सिंह भारत के पूर्व प्रधानमंत्री का निधन दो हज़ार आठ में हुआ। भारत के प्रसिद्ध सारंगी वादक और शास्त्रीय गायक सुल्तान खान का निधन दो हज़ार ग्यारह में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे मोबाइल टावर लगाने के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे मोबाइल टावर लगाने के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण एक कंपनी मोबाइल टावर लगाने के लिए पंजीकरण शुल्क के रूप में तीन हजार आठ सौ रुपये मांग रही है और पैंतालीस हजार रुपए का मासिक किराया और चालीस लाख रुपए भुगतान देने का दावा कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि अब पत्र फर्जी है। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण कभी भी ऐसा कोई पत्र जारी नहीं करता है।
जीमेल में हैवी फाइल्स को ढूंढ ऐसे करें डिलीट। गूगल अकाउंट के साथ कंपनी आपको 15 जीबी फ्री क्लाउड स्टोरेज देती है। इसमें आपका ड्राइव का data, photo, Gmail attachment, WhatsApp backup आदि सब कुछ स्टोर होता है। क्योंकि सारा डेटा इसी में स्टोर होते रहता है, इस वजह से ये भरने लगता है और कई बार लोगों की स्टोरेज फुल हो जाती है और फिर नए मेल्स लोड नहीं होते। आज हम आपको ये बताने वाले हैं कि आप कैसे अपने जीमेल अकाउंट से हैवी अटैचमेंट को डिलीट कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको हैवी फाइल्स को ढूंढना होगा। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फोन पर जीमेल ऐप को खोलना है और इसके बाद सर्च बार में जाना है। यहाँ आपको साइज 5 एमबी या जितनी एमबी की फाइल आप देखना चाहते हैं वो लिखना है। एंटर दबाते ही आपको जीमेल पर फाइल दिखने लगेंगे। यहाँ से आप सभी मेल्स को सेलेक्ट कर उन्हें डिलीट कर सकते हैं। इससे आपका काफ़ी स्टोरेज खाली हो जाएगा। बेकार की मेल्स को डिलीट करने के बाद आप ट्रैश फोल्डर को भी खाली कर दे। यहाँ वो मेल्स पड़ी रहती है जो डिलीट की गई होती है। ये मेल 30 दिनों के बाद अपने आप डिलीट हो जाती है। आप चाहे तो इन्हें भी डिलीट कर सकते हैं। रेलवे में चौसठ पदों पर निकली भर्ती। भारतीय रेलवे के द्वारा रेलवे भर्ती सेल पश्चिम क्षेत्र के तहत ग्रुप सी के चौसठ पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वह लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह रेलवे की आधिकारिक website R R C dash W R dot com पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 9 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो लेवल 5 या 4 पदों पर आवेदन करने के लिए किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में ग्रेजुएट की डिग्री होनी चाहिए। वहीं लेवल 3 या 2 के पदों पर भर्ती के लिए किसी मान्यता प्राप्त संस्थान या बोर्ड से 12वीं या इसके समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए या मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिक पास और एनसीवीटी एससीवीटी द्वारा अनुमोदित आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा लेवल 1 के लिए उम्मीदवारों को किसी मान्यता प्राप्त संस्थान या बोर्ड से कक्षा 10वीं पास या इसके समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। हम प्रतिदिन आपसे 5 ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने नई दिल्ली में स्थित अपने दूतावास को अस्थायी रूप से बंद करने की घोषणा की है? Option A Afghanistan, option B Japan, option C Australia, option D Saudi Arab. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अफगानिस्तान। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य में दुनिया के पहले थ्री डी प्रिंटेड मंदिर का उद्घाटन किया गया है? Option A Arunachal Pradesh, option B Telangana, option C Orissa, option D Meghalaya.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तेलंगाना। अगला सवाल, हाल ही में उत्तर प्रदेश का कौन सा एक्सप्रेसवे राज्य का पहला सोलर एक्सप्रेसवे बनेगा? Option A Bundelkhand expressway, option B Lucknow expressway, option C Gorakhpur expressway, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे। अगला सवाल, दरिया खान नूहानी को Bihar का शासक कब बनाया गया? ऑप्शन ए 1416 से 18 ईस्वी, ऑप्शन बी 1495 से 1522 ईस्वी, ऑप्शन सी 1565 से 92 ईस्वी, ऑप्शन डी 1435 से 52 ईस्वी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 1495 से 1522 ईस्वी। अगला सवाल, निम्नलिखित में कौन Bihar विधानसभा के स्पीकर नहीं थे? Option A Tripurari Prasad Singh, option B Arun Kumar Singh, option C Ghulam Sarwar, option D Ramdayalu Singh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अरुण कुमार सिंह। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है पुरुषोत्तम कुमार, सीमा कुमारी, कुश कुमार यादव, रामचंद्र सिंह, पालन यादव, विवेक मिश्रा, राजा कुमार, सर्वजीत सिंह, राजीव कुमार, अभिषेक कुमार, गोरर शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, सुजीत गोप, सदुल्लाह पलवी, प्रयाग सिंह, शिवशंकर कुमार यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में सबसे प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।